यामन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में कोहराम मचा रखा है हूतीयों के हमलों में दरजनों जहाज को नुकसान पहुँच चुका है हूतीयों का आतंग इतना जादा है कि दुनिया भर के कारगो शिप एशिया आने और जाने के लिए अफरिका का लंबा चक्कर लगाने के लिए मजबूर है यमन के हूती विद्रोहियों ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली सेनाओं के गटवंधन को भी नाको चनी चबवा रखे है हूती लड़ा के अभी भी लाल सागर से गुजरने वाले कमर्शिल जहाज पर मिसाइले दाग रहें समुद्री लिटोरिस विजादा खोखार हो चुके हूतीयों के खतरनाख हतियारों से अमेरिका भी तंग है अमेरिका ब्रिटेन के नित्रित्में बना गटवंधन भी बॉखला गया है अपने हमले के कथित चौथे चरण में हूतीयों ने एक पर फिर एक नए हमले के साथ लाल सागर में कोहरा मचा दिया है फिर हूतीयों की ओर से जहाजों पर हमले से मिडिलीस्ट दहल उठा है इरान समर्थित हूती विद्रोहियों ने दावा किया कि पनामा के जंडे वाले दो कंटेनर जहाजों पर अधन के खाड़ी में दो मिसाइलों से जबर्दस थमला किया गया हूतीयों की हिमाकत यहीं तक नहीं रुकी इसके लड़ाकों ने हिंद महासागर में भी एक जहाज को निशाना बनाने का दावा किया है गुरवार कुभूती विद्रोहियों के सैने प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यहया सारी ने MSC डियेगो और MSC जीना पर हमले का दावा किया है सारी ने कहा कि समू ने हिंद महासागर में MSC विटोरिया को भी निशाना बनाया हाला कि किसी बेदिकारी ने उस जहाज पर हमले के पूछ्टी नहीं की है नफदत लगुआत अल्मसलछत यमनिया अमलियत मुश्तरका मिं खलाल को तो रहा बहरी ए वे जो मम्स्यर बोल्को तो AZ चली ने कि उन सकतर सुष लूप यास लतिकार्वाश भीणम ऑ्नाया ऑालाना बोग्तben कि यत्वार्यत ए बार्फ इन सम कवा त hay ले झाल इस वे पालीफ लझना तो ओ येलाना कि वेला आमना अफ्ष्श बू़त घरूखिया अमलियत्यूश, इस्ते चीद3ा है। थान इस्पिन कार्शीा मि प suivयारा हंत्यूषasan क Εं欸िस 1,2,1,2,3,6,6,6,6,6,6 बास अफ्ष्वण इस्फेने हम उत्य कार्श जन हम्वारा है। खास बात यह है कि यहाया सारिया के इससे दावे ऐसे वक्त पर आये हैं जब हाल में विद्रोही हमलों की गती कम हो गई थी दरसल हुतियों पर अमेरिकी नित्रित्व वाले कटवंदन के यूट पोद की ओर से बार बार किये गए हवाई हमलों से निशाना बनाये गया है ABC News की एक रिकोर्ट के मुताबिक Middle East में एक्टिव अमेरिकी नित्रित्व वाले कटवंदन ने दावा किया कि दो मिसाइल हमले मंगलवार तड़के हुए इसमें कहा गया कि किसी को भी चोट नहीं आई और जहाज पर सवार सभी क्रूस रक्षित हैं दावा किया गया है कि जहाजों को इसराइल से जुड़ा होने के चलते टार्गेट किया गया था दोनों जहाज जिनेवा में Mediterranean Shipping Company के लिए काम कर रहे थे हूतियों ने दावा किया कि लाल सागर और अदन की खाड़ी में Shipping पर उनके हमलों कमक सर्गाजा में हमास के साथ अपने संगर्ष को रोकने के लिए इसराइल पर दबाव डालना है अमेर्की समुद्री प्रशासन के मुताविक हूतियों ने बीते साल नवंबर से अब तक 50 से जादा हमले किये हैं इसमें से एक जहाज को जब्त करना और दूसरा तुबाना शामिल है